चौबीस दिसंबर को कथावाचक देवकी नंदन को मारने की धमकी मिलने के बाद अब हरिद्वार से भी पंचायती निरंजनी अखाड़े के आचार्य Mahamandaleshwar Swami kailashanand Giri सहित अन्य कई प्रमुख संतों की हत्या की साजिश का मामला सामने आया है। इस मामले में Prayagraj से बागपत के रहने वाले विक्रम शर्मा को गिरफ्तार कर सात दिन की रिमांड पर लिया है। उस पर आरोप है कि जहर देकर संतों की हत्या की साजिश रच रहा था। पुलिस की जांच से पता चला कि विक्रम उनतीस नवंबर को swami kailashanand Giri के हरिद्वार में स्थित दक्षिण काली मंदिर भी गया था रेकी करने। आश्रम के गेस्ट रजिस्टर में उसने अपना नाम और पता भी गलत दर्ज करवाया। वो लगभग पाँच घंटे तक वहां रुका। उसने आश्रम प्रबंधक से swami kailashanand से मिलने की इच्छा जताते हुए उनके आने जाने के रास्ते भी पूछे थे। वहां से निकलकर वो Prayagraj पहुंचा। यहाँ वो साध्वी trikal bhavanta के मंदिर में रुका। यहाँ पर साध्वी से हुई बातचीत के दौरान उसने संतों को जहर देकर हत्या की साजिश का खुलासा किया। साध्वी ने इसकी जानकारी पुलिस को दी। अब तक की जांच के मुताबिक आरोपी के निशाने पर अखाड़ा परिषद और मनसा देवी मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष श्री महंत रविंद्र पुरी और अखाड़ा परिषद के महामंत्री श्री महंत हरिगिरी भी थे। हालांकि कैलाशानंद को सरकार की तरफ से वाई कैटेगरी की सुरक्षा मिली हुई है, पर फिर भी संतों के मुताबिक आरोपी का प्लान खीर में जहर मिलाना था। तो वहीं अब इस खुलासे के बाद एक जनवरी के आयोजन में ज्यादा सावधानी बरती जाएगी। जहां भोजन तैयार होगा वहां सी सी टी वी कैमरे भी लगाए जाएंगे। वहीं आरोपी के अनुसार swami kailashanand ने उससे नौकरी के नाम पर बीस लाख रुपए लिए थे, जो ना तो लौटाए गए और ना ही उसे नौकरी मिली, जिसके चलते वो कैलाशानंद की हत्या कर बदला लेना चाहता था। इस मामले में कैलाशानंद ने Prayagraj पुलिस को धन्यवाद करते हुए कहा कि आरोपी लगातार अपना बयान बदल रहा है। इसके साथ ही निष्पक्ष जांच की मांग करते हुए उनका कहना था कि उन्हें शक है कि आरोपी को कोई उकसाने की कोशिश कर रहा है।